अगर आप एक pf खाता धारक हैं तो यूनिफाइड पोर्टल पर KYC संबंधित दो नई अपडेट आई हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि क्या कुछ होने वाला है नई अपडेट के बारे में और इनका आप पर क्या प्रभाव पड़ सकता है। नमस्कार, मेरा नाम है सुब्राम सिरोहा, आप देख रहे हैं Shubham Technical.
सबसे पहले लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस पाने के लिए अब भी हमारे चैनल Shubham Technical को सब्सक्राइब कीजिए और साइड में जो बेल आइकन आ रहा है उस पर क्लिक कीजिए।
तो यहाँ से आपके pf अकाउंट पर KYC संबंधित दो अपडेट देखने को मिलती है। अपडेट कौन-कौन सी होने वाली है, तो सबसे पहले मैं आपको pf साइट पर आपने आ जाना है और यहाँ से आप जैसे ही मैनेज पर क्लिक करेंगे और KYC वाले सेक्शन पर जाएंगे तो यहाँ से आप देख सकते हैं KYC वाले सेक्शन में जहाँ पर पहले आपके सामने फोर KYC option यहाँ पर दिखाई देते थे, यहाँ पर बैंक KYC आप यहाँ से करा सकते हैं, पैन KYC और पासपोर्ट KYC आप यहाँ से करा सकते थे। इसके साथ में पहले यहाँ पर आधार KYC भी आप आसानी से करा सकते थे। चौथा ऑप्शन इसमें आधार KYC का होता था। आधार अगर आपका pf के साथ में लिंक नहीं है तो यहाँ से आप सिंपली आधार पर क्लिक करके अपने आधार नंबर डाल के वेरीफाई करते थे तो यहाँ से आपकी आधार KYC हो जाती थी। परंतु अब ऐसा नहीं है, आपके सामने यहाँ पर देख सकते हैं आधार का कोई भी ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो आप यहाँ से आधार KYC नहीं करा सकते हैं। तो चलिए, अभी तक आपके pf अकाउंट में आधार KYC नहीं हुई है तो आप कैसे आधार KYC अपनी करा सकते हैं, तो इसके लिए आपने सिंपली मैनेज पर क्लिक करना है, बेसिक डिटेल पर क्लिक करना है। इसके बाद में कुछ इस प्रकार का इंटरफेस pf की साइट का आपके सामने दिखाई देगा। हम, हमने जिसका यहाँ पर लॉगिन कर रखा है pf अकाउंट, तो उसकी ऑलरेडी आधार KYC यहाँ से हो रखी है। अगर आपकी आधार KYC नहीं होगी तो आप यहाँ से अपना बारह अंकों के जो आधार नंबर है ये फिल करने हैं। इसके बाद में अपने अपना नाम फिल करना है और जो डेट ऑफ बर्थ है आधार पर आपकी वो यहाँ से फिल करना है और यहाँ से आपने अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। इसके बाद में आपने यहाँ से कोई भी एक मेंबर आईडी सेलेक्ट करनी है। मेंबर आईडी आपने वो सेलेक्ट करनी है जिसमें अभी फ़िलहाल आप काम कर रहे हैं, क्योंकि वो एम्प्लॉयर इसको डी अपनी डीएससी से चेक इन करके या ई सिग्नेचर के थ्रू इसको वेरीफाई करता है और उसके बाद में आपकी आधार KYC यहाँ से हो जाती है। आपने सारी डिटेल यहाँ से फिल करके यहाँ पर चेक इन करना है। चेक इन करने के बाद में यहाँ पर अपडेट पर क्लिक कर देना है। अगर आपके आधार कार्ड आपके pf अकाउंट के साथ लिंक नहीं है तो आप यहाँ से आप इसको करा सकते हैं। अगर आपने अभी तक नहीं कराया है तो pf साइट पर पहले ही इसके लिए एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया था कि अगर आपके आधार कार्ड आपके pf अकाउंट के साथ लिंक नहीं है तो आपका जो हर महीने आपके pf अकाउंट में रुपए जमा होते हैं pf के संबंधित, वो अभी जमा नहीं होंगे जब तक आप अपनी pf के साथ में आधार लिंक नहीं कराते हैं। इसके साथ में जो बेनिफिट आपको मिलते हैं pf withdrawal के ऑनलाइन, वो भी आप यहाँ से नहीं ले सकते हैं अगर आपके आधार KYC आपके pf अकाउंट के साथ नहीं है तो।
दूसरी अपडेट हमने जो देखने को मिलती है वो भी KYC संबंधित है। तो यहाँ पर हम KYC पर दोबारा से चलते हैं और आपको दिखाते हैं दूसरी अपडेट क्या होने वाली है। यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप पैन कार्ड अपना लिंक करा सकते हैं PF अकाउंट के साथ में। तो जैसे हम पैन कार्ड पर क्लिक करते हैं तो कुछ इस प्रकार की इंटरफेस हमारे सामने दिखाई देती है। आपका नाम यहाँ पर दिखा दिया जाएगा और यहाँ से आपने अपने पैन नंबर फिल कर लेने हैं। इसके बाद में यहाँ पर जैसे चेक इन करते हैं और सेव पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस KYC संबंधित हमारे सामने देखने को मिलता है। और यहाँ पर जो आपके आधार नंबर हैं उस पर छः अंकों की ओटीपी सेंड कर दी जाती है। पहले जहाँ हम अपने PF अकाउंट के साथ में पैन कार्ड लिंक करते थे तो आप अपना पैन नंबर डालकर उसको सबमिट कर सकते थे, परंतु अब एक नई अपडेट आई है जिसमें आपके आधार नंबर पर एक छः अंकों की ओटीपी जाती है। वो ओटीपी आपने यहाँ पर फिल करनी है और सिंपली यहाँ पर जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आप अपनी पैन कार्ड की KYC PF अकाउंट के साथ आसानी से करा सकते हैं। दोस्तों, ये जो अपडेट आई है ये आपकी सुरक्षा के लिए ही आई है, क्योंकि PF संबंधित बहुत सारे फ्रॉड हो रहे हैं। उन फ्रॉड से बचने के लिए PF साइट पर ये अपडेट जारी करी गई है, जिसके द्वारा आपका जो PF अकाउंट है वो सुरक्षित रहे और किसी दूसरे के हाथों में ना जाए पासवर्ड और आपका पैसा जो है वो कोई और ना निकाल पाए। इसलिए ये, ये सुविधा हमें PF अकाउंट की तरफ से PF साइट पर दी गई है।
दोस्तों, हमारी ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें।